Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग human anatomy and physiology का नेक्स्ट चैप्टर respiratory system. ठीक है, तो यहां पर बेटा क्या है, हमें यहां पे फिर एक चीज का ध्यान देना है, हमें अपने सिलेबस से एकदम चिपक के चलना है। चिपक के मतलब जो सिलेबस में है। ठीक है, चैप्टर नंबर 8 हम पढ़ने जा रहे हैं। ये लेक्चर पहला वाला थोड़ा सा लेंदी होगा। कारण क्या है, anatomy of respiratory organs. जितने भी respiratory organs हैं उनकी anatomy समझनी है हमें यहां पर और उनका फंक्शन। ठीक है, वहां ज्यादा फोकस रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं, और स्टार्ट हमेशा कहां से किया जाता है, डेफिनेशन से। डेफिनेशन सबकी आना बहुत जरूरी है, डेफिनेशन सबकी आना बहुत जरूरी है। जितनी भी हेडिंग है अगर तुम्हें उन सबकी डेफिनेशन आती है तो ये मान के चलो कम से कम 15 से 20 नंबर तुम्हारे फिक्स हैं। ठीक है, 15-20 नंबर की डेफिनेशन नहीं आती है, लेकिन हाँ 15 नंबर तक बड़े आराम से नंबर खींच ले जाओगे अगर सबकी डेफिनेशन पता होंगी तो। डेफिनेशन क्या है, human respiratory system is a network of organ, यानी कि जो respiratory system है, पता है ना, cell, tissue, organ, organ system, फिर ऑर्गेनिज्म बन जाता है। ये एक पूरा नेट सिस्टम है, कई सारे ऑर्गन से मिलकर बना है और टिश्यू से मिलकर बना हुआ है, that help us breathe, जो हमें सांस लेने में हेल्प करते हैं। The primary function of this system is to introduce oxygen. सबसे मेन काम इसका क्या है, ऑक्सीजन को इंट्रोड्यूस करना, यानी कि बॉडी के अंदर डालना, into the body, and expel, expel मतलब बाहर निकालना, एक्सपेल मतलब बाहर निकालना carbon dioxide from the body. Main काम इसका क्या है, ऑक्सीजन को बॉडी के अंदर डालना और कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी के बाहर भेजना। क्लियर है। अब ऑर्गन्स ऑफ respiratory system ये समझ लें। देखो कहां से स्टार्टिंग होगी, nose, pharynx, larynx, trachea, bronchi, lungs. Lungs के अंदर मेनली हमें क्या पढ़ने हैं, एल्वियोलाई। ठीक है ना। तो 1 2 3 4 5 6, ये 6 चीजें होंगी, 6 से 7 चीजें। अब इन सब की हमें anatomy समझनी है बेटा, बोला है हेडिंग में है हमारे पास, इसीलिए ये टॉपिक थोड़ा सा क्या होगा, लेंदी होगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं नोज से फटाफट। जानते हैं हम लोग यहाँ पर लगभग सारी चीजें हम लोग जानते हैं, सिर्फ चीजों को समझना है। ठीक है, मैं हमेशा कहता हूं ये सब चीजें ऐसी हैं जो तुम लोग क्या है जानते हो। ठीक है ना, बस हमको चीजों को ये समझना है कि हमें उसमें लिखना क्या है। अब सपोज नोज के बारे में आ जाए तो नोज के बारे में पहले बताने की कोशिश करोगे, your nose, या इसको हटा दोगे, nose is a part of your respiratory system. Nose हमारे respiratory system का एक हिस्सा है। It allows air to enter your body, ये अलाउ करती है कि एयर हमारी बॉडी में जाए, एयर, ठीक है, बॉडी में गई। Then filter debris and warms the moisture air. समझना इसका फंक्शन देख लो, यहां पे मेन फंक्शन आ गया।
डेब्रीज, जब हम सांस ले रहे हैं तो डस्ट पार्टिकल वगैरह हमारे नोज में जो हेयर है, जो म्यूकस है, वहां चिपक जाते हैं। तो डेब्रीज मतलब एक तरह से जो वेस्ट है, कूड़ा करकट है, वो उसको फिल्टर करेगा, ठीक है। और एक चीज, warms the moistens, warms and moisten the air. जो हम लोग एयर ले रहे हैं, अगर वो ठंडी एयर है और ठंडी एयर अगर डायरेक्ट जाएगी बॉडी के अंदर, हमारी बॉडी का टेम्परेचर कितना है, 37 डिग्री सेंटीग्रेड, नुकसान कर जाएगा। इसलिए तो सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है सर्दियों में ज्यादातर, सर्दी ठंडी हवा जाती है अंदर, ठीक है। तो नाक क्या करती है, नाक से होते हुए जब तक अंदर तक जाती है तब तक वो क्या होती है, हवा गर्म हो जाती है बॉडी टेम्परेचर से। साथ साथ में वो हवा कैसी होती है, नम होनी चाहिए। ड्राई एयर होगी तो फिर खुश्की हो जाएगी, है ना, ड्राई एयर होगी तो खुश्की होगी। यही वजह है सर्दियों में जब हम लोग सांस वगैरह लेते हैं तो गले में खराशें पड़ जाती है। क्यों? हवा ड्राई होती है ना, सर्दियों में ड्राई हो जाता है, होंठ वोंठ फटते हैं, पता है ना। तो ये दो काम कर रही है, उसे मॉइस्चर कर रही है, नम कर रही है नाक हमारी, और उसे गर्म कर रही है। Your nose give you a sense of smell, नाक हमको सूंघने की भी क्षमता देती है, and helps shape your appearance. खैर ये इतना जरूरी नहीं है, लेकिन हाँ हमें स्मेल करने में हेल्प करती है और हमारा अपीयरेंस, नाक की वजह से हमारा चेहरे का जो फेस कट जिसे छवि कहते हैं उस पर भी फर्क पड़ता है। बट ये लाइन अपने रेस्पिरेटरी से जुड़ी हुई नहीं है, ये खूबसूरती से जुड़ी हुई लाइन है, ठीक है। और हमारी फील्ड में खूबसूरत कौन है? जो अच्छा पढ़ेगा, जो अच्छे नंबर लेके आएगा, वो खूबसूरत है, ठीक है। आगे आते हैं Anatomy. <laughs> पढ़ाई में खूबसूरत है वो, ये नहीं कि हाँ खूबसूरत अलग तरीके से लेने लग जाओ। ओके, Anatomy की बात करें तो नाक के अंदर एक बोन पाई जाती है। The hard bridge at the top of your nose is made of bone. ये नाक होती है यहाँ पे, ठीक है, हमने स्ट्रक्चर नहीं दिया, Anatomy फटाफट देख लेते हैं इसकी। हेयर एंड सीलिया, नाक पे बाल वगैरह पाए जाते हैं। Hair and cilia, tiny hair like structure inside your nose, trap dirt, ये जो ट्रैप कर लेते हैं, ट्रैप मतलब फंसा लेते हैं डर्ट, जो डर्ट पार्टिकल होते हैं एंड पार्टिकल्स को। Then they move those particle towards your nostril where they can be sneeze out और वाइप्ड अवे। फिर ये उसको क्या करते हैं, बाहर की तरफ निकालते हैं, फिर खुजली होती है तो हम छींक देंगे तो पार्टिकल सारे बाहर आ जाते हैं, या हम लोग क्या करते हैं, वाइप आउट कर देते हैं, छिनक देते हैं तो चला जाता है। लेटरल वॉल्स, जो साइड में दीवारें हैं नाक के, ठीक है। Outer wall, the outer wall of your nose are made up of cartilage and covered in skin. जो बाहर की दीवार होती है कार्टिलेज, देखा ना, ये जिस तरह कान बना होता है उसी का ये, ये बना हुआ होता है, ठीक है, कार्टिलेज कहते हैं उसे, है ना, समझ रहे हो, कार्टिलेज बोन वाले पार्ट में पढ़ा था। और स्किन से कवर होती है। The walls from your nasal cavity and your nostrils, the walls form your nasal cavity, जो दीवारें हैं इसकी, ये कैविटी बना रही है, छेद बना रही है, और तुम्हारे नॉस्ट्रिल, इसको पूरे को हम लोग क्या बोल देते हैं, नॉस्ट्रिल बोल देते हैं। नेजल कैविटी, नेजल कैविटी जो हमारी कैविटी है, ठीक है। Your nose has two nasal cavity, hollow spaces where air flows in and out, they are lined with mucous membrane. जो अंदर कैविटी है, यहाँ से दो कैविटी होती है, ठीक है, वो अंदर से लाइन मतलब उनके अंदर की तरफ परत होती है किसकी, म्यूकस मेम्ब्रेन की, जो नम करता है एयर को। नर्व सेल, मेन काम तो इनका ही है। नर्व सेल्स क्या करते हैं, सेंस।
स्मेल वगैरह को सेंस करके दिमाग तक पहुंचाते हैं। These cells communicate with your brain to provide sense of smell, ठीक है। Nostrils, nares, these are the opening of the nasal cavity that are on the face. जो बाहर ये ओपनिंग्स है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉस्ट्रिल्स या नेरिस बोल देते हैं। सेप्टम, सेप्टम मतलब पार्टीशन, नाक के दो के बीच में पार्टीशन लगा हुआ है। The septum is made of bone and firm cartilage, ठीक है ना, हड्डी का और कार्टिलेज का बना होता है। It runs down the centre of the centre of your nose and separates the two nasal cavity. ये बीच में से ऐसे आता है और दो नाक को अलग कर देता है, दोनों कैविटीज को। साइनसेस जो गड्ढे की तरफ होते हैं, हम लोग साइनस हो गया, चल मैं यहाँ से लेके अंदर की तरफ ना कुछ कैविटीज होती हैं बोन वाले पार्ट में, देखना जब, तो यहाँ पे अंदर की तरफ क्या होती है, कैविटीज पाई जाती हैं। You have four pairs of sinuses, these air filled pockets, इनके अंदर हवा होती है, are connected to your nasal cavity, they produce the mucus that keep your nose moist. ये क्या काम करती है, म्यूकस निकालती है जो हमारे नाक को मॉइस्ट रखती है। तो बेटा अगर गौर से देखोगे तो यहाँ मैंने ऊपर से स्टार्टिंग करी है एक एक पार्ट को समझाने की। अगर तुम इसको पढ़ते पढ़ते अपनी नाक को भी इमेजिन करते हुए चलोगे तो क्या हो जाएगा, कवर अप हो जाएगा और एक बार में anatomy याद हो जाएगी। अच्छा पीछे आ गए। टर्बिनेट्स, कॉन्के, कॉन्के जो हमारी इधर पे ना आ, क्या कहते हैं, जो बोन टाइप पाई जाएगी। There are three pairs of turbinates located along the sides of both nasal cavities. जब कॉन्के देखोगे, अब डायग्राम नहीं दे रखा, कॉन्के जो हमने बोन का डायग्राम किया था, आ, हड्डी वाला पार्ट, उसमें नाक में कॉन्के पड़े हुए हमने, और नहीं, नहीं समझ में आ रहा है तो कहाँ जाओ फटाफट, यहाँ वीडियो पॉज कर दो, गूगल बाबा के पास जाओ, वहां पे इमेज पे क्लिक करके वहां डाल दो कॉन्के, खटाक से इमेज दिख जाएगी, ठीक है ना। These folds inside your nose help warm and moisten air after you breathe it and help with nasal drainage. तो सबका कहाँ क्या पाया जाता है और क्या काम है सबका दे रखा है, ठीक है। अब नोज का मेन फंक्शन की बात कर ले, allows air to enter your body, हवा को अंदर आने देती है। Contribute to how you look and how you sound when you speak, ये कंट्रीब्यूट करती है, पार्टिसिपेट करती है किस चीज में, कि आप कैसे दिखाई देंगे और जब आप बोलेंगे तो क्या रहेगा ना, कुछ लोग नाक से बोलते हैं, कुछ लोग की आवाज भारी होती है। Filters and clean air to remove particles, main काम ये हो गया, ये हो गया। रेस्पिरेटरी की बात करें अगर तो provide a sense of smell, ये भी एक इसका फंक्शन है। Warms and moisture air so it can move comfortably into your respiratory system, है ना, उसको वार्म करेगी और नम करती है ताकि वो कंफर्टेबली respiratory system में एंटर कर सके। क्लियर होगी बातें। तो बस इसी तरीके से हमारे सारे टॉपिक चलेंगे ये, ठीक है। फेरिंग्स की बात कर लें, अब पता होना चाहिए तुमको फेरिंग्स होता क्या है, ठीक है। नाक के जस्ट पीछे यहां से फेरिंग्स स्टार्ट हो जाता है। क्या स्टार्ट हो जाता है? फेरिंग्स। समझो बात को, Okay, the hollow tube inside the neck that start behind the nose, बिल्कुल मार्क कर लेंगे इसको, जस्ट नाक के पीछे स्टार्ट होता है, and ends at the top of the trachea. कहां अंत होता है इसका? ट्रैकिया के ऊपर। Wind pipe and oesophagus, the tube that goes to the stomach. The pharynx is about 5 inches long depending on body size, also called throat. इसको हम गला भी कहते हैं एक तरह से। तो यहाँ से मेन चीज ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये हम लोग, अ, <laughs> ठीक है, यहाँ से। अब समझो बात को, मैं समझाता हूँ। हमारी बॉडी में ऐसे दो पाइप गए हुए हैं, ठीक है, ये स्टमक वाला पार्ट है, ये लंग्स वाला पार्ट चला जाएगा। तो ये हमारा क्या है? फूड पाइप है, समझते जाना, और ये हमारा क्या है? विंड पाइप है, ठीक है। तो इसके ऊपर, इसके ऊपर कलर चेंज कर दें, इसके ऊपर हम ऐसा मान लेते हैं इस तरह से, और ये आगे अपनी नाक आके इस तरह से। डायग्राम बड़े गंदे हैं। <laughs> ठीक है, हम इसको कैविटी को थोड़ा सा ऐसा कर लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं, और ये अपनी बाहर की तरफ नाक बना देते हैं, ठीक है। तो ये दो नॉस्ट्रिल्स हैं, ठीक है, यहाँ से हवा जा रही है, ये मुंह का ही, हेड का ही पार्ट है, ये पीछे क्या आ गया? फेरिंग्स आ गया। नीचे जाके इन दोनों पाइप यानी कि विंड पाइप और इसोफिगस, विंड पाइप और फूड पाइप को क्या बोलते हैं? इसोफिगस बोलते हैं। इसको हम विंड पाइप को ट्रैकिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रैकिया। इस यहां तक अंत होता है। तो इसके ऊपर का जो पार्ट है ये, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? फेरिंग्स बोलते हैं। तीन हिस्से होते हैं फेरिंग्स के, नेजोफेरिंग्स जस्ट जो नाक के पीछे है, देन उसके बाद ओरोफेरिंग्स जो बीच में आ गया, और हाइपोफेरिंग्स जो एकदम नीचे जाके होता है, देन इसोफिगस और ट्रैकिया, इसोफिगस और ट्रैकिया, देखो ये दोनों आ गए, इसोफिगस और ट्रैकिया। यहां पर जाकर के इसका क्या हो रहा है? एंड हो जा रहा है। क्लियर होगी इस, क्योंकि गले वाले हिस्से में पाया जाता है और इसोफिगस ट्रैकिया यहां से स्टार्ट होते हैं, तो इसीलिए हम इसको आल्सो कॉल्ड थ्रोट, फेरिंग्स को ही थ्रोट बोल देते हैं। वन मार्क्स क्वेश्चन याद कर लेना। Anatomy की बात करें, द फेरिंग्स Anatomy इंक्लूड, इसके अंदर क्या क्या आता है? नेजोफेरिंग्स आ गया। Nasopharynx are top part of the throat, सबसे ऊपर का पार्ट हम लोग देख पा रहे हैं, नेजोफेरिंग्स सबसे ऊपर का पार्ट है। Throat connect to the nasal cavity, ये डायरेक्ट किससे कनेक्ट है? हमारी नेजल कैविटी से कनेक्ट है। Nose and let air passes through, और अलाउ करता है एयर को कि यहां से एयर क्या हो, अंदर चली जाए। Then oropharynx, the middle part of the throat connect the oral cavity, mouth, है ना, यहां से ये गला, कई बार देखा ना नाक वाली चीज, जैसे हम लोग कफ वगैरह होता है तो मुंह से फिर थूक देते हैं, तो इसी के थ्रू यहां से आता है और फिर थूक देते हैं इसको हम लोग। ओके, कई बार हम नाक में दवा डालते हैं, गले में आ जाती है, मुंह में आ जाती है, ठीक है। Oropharynx, the middle part of the throat connect to the oral cavity, mouth. It allow air, food and fluid to pass through. यहां से ऊपर से हवा आ रही है, यहां से फूड, पानी जो कुछ खा रहे हैं वो आ रहा है। नाउ लैरिंगोफेरिंग्स या हाइपोफेरिंग्स, सबसे नीचे वाला। The bottom part of throat is near the larynx और वॉइस बॉक्स। ये लैरिंग्स या वॉइस बॉक्स के जस्ट पास में होता है। It regulate the passage of air to the lungs and food and fluid to the oesophagus, ठीक है। जो सबसे नीचे वाला पार्ट है, ठीक है, वो क्या करता है कि अब भाई यहां से हमें क्या करना है, अभी हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे आगे जाकर के। ये तो एक ही हिस्सा आ रहा है, हवा को कहां जाना है, ट्रैकिया में जाना है, खाने को इसोफेगस में जाना है, इसको रेगुलेट करेगा। कैसे रेगुलेट करेगा अभी हम देखेंगे उसको, ठीक है। ग्लॉटिस एपिग्लॉटिस का टर्म आएगा, तो ध्यान रखना। फेरिंग्स यहां पे आके दोनों चीजें कॉमन हो रही है, ठीक है। फिर आगे जाकर के ये हवा ट्रैकिया में जाएगी, खाना विंड पाइप में जाएगा। ये डिवाइड रहता है, दो, ये दोनों पाइप ऐसे खुले हुए नहीं रहते, इनके ऊपर ना एक कवरिंग पाई जाती है। अभी हम उसके बारे में बात करेंगे आगे। इन दोनों पाइप के ऊपर एक कवरिंग होती है, जब हवा जाती है तो ट्रैकिया के ऊपर का पार्ट खुल जाएगा, खाना जाएगा तो फूड पाइप के ऊपर कवरिंग खुल जाएगी। इसीलिए कोई भी चीज मिक्सअप नहीं होती है, ठीक है। हाँ, हवा पेट में चले जाए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन खाना ट्रैकिया में नहीं जाना चाहिए, दिक्कत हो जाएगी। क्लियर है? आगे देखिए क्या बोल रहा था। फेरिंग्स आल्सो कंटेन टॉन्सिल्स, यहाँ पे टॉन्सिल्स पाए जाते हैं, हम सबको पता है। There are three sets of tonsils, they are located at the back of the throat. आप पीछे मतलब मुंह खोलेंगे ना तो पीछे की तरफ दिखाई पड़ते हैं। And base of the tongue, tongue के जहां जड़ होती है वहां पे होते हैं। Tonsils are the body first defence against infection. ये बॉडी को इन्फेक्शन होगा तो सबसे पहले काम करते हैं ये। Auditory Eustachian tube, very important, ठीक है ना। अब यह क्या चीज है ये समझ में आएगा अभी। These two tube connect the ear to the throat. कान से दो ट्यूब निकल के आते हैं और यहां पर आकर के इस तरह ओपनिंग होती है, ठीक है। मैं बताऊं अगर तो कान से एक, एक कान से एक ट्यूब आएगा निकल के, दूसरे कान से दूसरा ट्यूब निकल के आ गया। असल में क्या होता है, प्रेशर, जो यहाँ का प्रेशर और यहाँ का प्रेशर ये बराबर रहना चाहिए, अदरवाइज ये ईयर का ड्रम होता है ना फट सकता है। बाहर का प्रेशर ज्यादा हो गया तो ड्रम पर्दा होता है वो तो एकदम झिल्ली जैसी होती है, फट जाएगी। तो तुम लोगों ने देखा होगा जब कहीं पहाड़ी इलाके में जाते हो तो तुम लोग बार बार फूंक मारते हो, कान खोलते हो अपने बार बार, क्योंकि ऊपर एयर का प्रेशर कम हो चुका है, नीचे प्रेशर जो अंदर का प्रेशर है वो ज्यादा हो चुका है, ठीक है। आगे आते हैं तो auditory Eustachian tube, these two tubes connect the ear to the throat. ये गले से कान को कनेक्ट करते हैं। They equalize pressure and help drain fluid, ठीक है ना, प्रेशर को इक्वलाइज करते हैं और कई बार कान आन का फ्लूइड वगैरह होता है तो वो मुंह के थ्रू बाहर निकलता है, हमको समझ में नहीं आता लेकिन, ठीक है ना।
आगे आते हैं फंक्शंस फेरिंग्स के, क्या कई सारे फंक्शन है। Carries air to the respiratory system, जाहिर सी बात एयर लेके जा रहा है। Delivers food and liquid to the digestive system, food कोई पास कर रहा है। Pushes food into the oesophagus so it's not breathed in, धक्का देता है फूड को इसोफिगस में जिससे कि वो सांस की नली में ना चला जाए, ब्रीथ इन ना हो जाए, यानी कि ट्रैकिया में ना चला जाए। Equalize pressure in the ear and drains fluid from the ear, कानों का प्रेशर को बैलेंस करता है और वहां से जो फ्लूइड आता है, कोई कोई भी गंदा फ्लूइड हो सकता है, कई बार कान में इन्फेक्शन होता है तो वो यहां से निकल कर ड्रेन होकर के बाहर आ जाता है, ठीक है। अब आते हैं लैरिंग्स। बात समझ में आ रही है बेटा, बच्चा लोग, बात क्लियर होती जा रही है ना? तो बहुत ध्यान से समझते जाना, चीजों को इमेजिन करते जाना। कहीं पे कोई लगता है कि नहीं यार इसका थोड़ा डायग्राम होता तो मेरे को और अच्छे समझ में आता, तो उस पार्ट को ऐसे इसोफिगस कोई भी चीज है जो उसको यहाँ वीडियो पॉज कर दो, गूगल पे चले जाओ, खटाक से उसका डायग्राम देख लो। क्योंकि मेरे को यहाँ पे ये समझ में नहीं पाता हूँ, क्योंकि बहुत बच्चे देख रहे हैं इसको, किस बच्चे को कहाँ पे दिक्कत है। हर एक चीज का डायग्राम डालूंगा तो फिर लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा। तो जिसको लगता है कि नहीं यार यहाँ पे इसका डायग्राम होता तो मेरे को और अच्छा समझ में आता, तो वीडियो पॉज करके उस चीज का डायग्राम क्लिक करके देख लिया करो तुरंत, ठीक है ना। मोटिव हमारा पढ़ना है, मोटिव हमारा समझना है, मोटिव हमारा अच्छे नंबर लेके आना है। कैसे आएगा, जैसे मर्जी करना पड़े, जो मर्जी करना पड़े, ठीक है ना। ओके, लैरिंग्स। तो your larynx is a part of your respiratory system. It's allowed tube that lets air pass from your throat, pharynx to your trachea. अब फेरिंग्स और ट्रैकिया के बीच में पास फ्रॉम your throat, यानी कि pharynx to your trachea, pharynx से ट्रैकिया, समझ रहे हो ना, उसके बीच में लैरिंग्स पाया जाता है। On the way to your lungs. It also contains your vocal cord, इसी के अंदर तुम्हारे वोकल कॉर्ड भी होते हैं ना, जहां से आवाज आती है। And is essential to human speech, so it's often called voice box. बोलने के लिए जरूरी है तो इसको हम लोग वॉइस बॉक्स भी कह देते हैं, किसको, लैरिंग्स को। तो अब बात समझ में आ गई होगी। नाक, नाक से कहां गई हवा, नाक, नाक से फेरिंग्स यानी कि नोज, नोज से कहां आ गया फेरिंग्स, फेरिंग्स से लैरिंग्स, लैरिंग्स से फिर अल्टीमेटली क्या आ जाएगा, ट्रैकिया। लैरिंग्स से क्या आ जाएगा, ट्रैकिया, ठीक है ना। Nose, pharynx, larynx, then trachea, उसके ऊपर का सीक्वेंस बन रहा है ये। आ, अच्छा देखो यहाँ ग्लॉटिस और एपिग्लॉटिस, ठीक है, एपिग्लॉटिस, सुप्राग्लॉटिस, वोकल कॉर्ड, ठीक है। Then ये तुम्हारा क्या है, ग्लॉटिस। इसको समझाता हूं मैं क्या सीन है ये ग्लॉटिस और एपिग्लॉटिस को। इसको सिंपल तरीके से अगर मैं समझाऊं तो देखो जरा, ये क्या है, ट्रैकिया है, नीचे क्या है, ट्रैकिया है, ये सबग्लॉटिस, ठीक है, ये वोकल फोल्ड्स, वोकल फोल्ड्स हो गए, करकॉइड कार्टिलेज का मतलब नहीं है हमको, और वेस्टिबुलर फोल्ड आ गया, ये आ गया एपिग्लॉटिस, ठीक है, ये आ गया एपिग्लॉटिस, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सुप्राग्लॉटिस कहते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सुप्राग्लॉटिस। दिस इज ग्लॉटिस, ये क्या है, ग्लॉटिस। अब बात को समझना, इसको हम ऐसा समझते हैं, सिंपल समझाने की बात करूं मैं अगर, ये food pipe, oesophagus and this is wind pipe. अब तुम खाना खा रहे हो, क्या कर रहे हो, खाना खा रहे हो, तो यहां पर ना, यहां पर ना क्या होता है, ऐसा समझ लो, यहां पर ना एक तरह की कवरिंग है, ढक्कन है एक तरह का, ठीक है, एक तरह का ढक्कन है ये। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लॉटिस बोलते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लॉटिस। इसके ऊपर एक और कवरिंग है, ठीक है, इसके ऊपर एक और, ये विंड पाइप है ना, यहां पर एक और चीज पाई जाती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एपिग्लॉटिस। ग्लॉटिस के ऊपर एपिग्लॉटिस, समझने के लिए बात समझ में आई, ठीक है ना। ग्लॉटिस एक तरह का कवरिंग हो गया, ये एक तरह से हम समझ कह सकते हैं हॉलो है ये, ठीक है, यहां पे जगह स्पेस होता है। तो इसको मैं फिर से बना दूंगा, ठीक है, ये खाली है, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या है, तो एक फूड पाइप में हवा जाएगी तो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यहां पर नहीं जानी चाहिए खाना, ये इस टाइप की कवरिंग होती है। अब देखो ऊपर से क्या आ रही है, एयर, ऊपर से क्या आ रही है, एयर आ रही है, तो एपिग्लॉटिस खुल जाएगा। समझने के लिए बता रहा हूं कि हमको ऐसे खुलना जरा ज्यादा अच्छा समझ में आता है, ठीक है, वहां पे मसल्स वाला काम होता है थोड़ा सा। तो एपिग्लॉटिस खुल जाएगी, एयर अंदर। जैसे ही फूड आएगा, जैसे ही फूड आ रहा है ये खट से बंद हो जाएगा, जैसे ही बंद हो जाएगा तो फूड ऐसे आएगा, और यहां आता भी है तो यहां खिसक जाएगा, यहां आता भी है तो कहां जाएगा, फूड पाइप में जाएगा। लेकिन कई बार होता क्या है, हम ज्यादा समझदार बनते हैं, खा भी रहे हैं और बात भी कर रहे हैं, है ना, खाते खाते बात कर रहे हैं, मल्टीटास्किंग, ठीक है। अब वो मल्टीटास्किंग क्या होता है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं, दिमाग लग रहा है, तो कई बार जो होता है ये फंक्शन में दिक्कत आ जाती है, हमारा दिमाग भूल जाता है इसको बंद करना। खाना आने आता है आता है, जैसे ही यहां घुसने की कोशिश कर, कोशिश करता है, ये एकदम से बंद होता है, तब इसको याद आता है अरे खाना आ गया, बंद हो जाओ, बंद हो जाओ, बंद हो जाओ। अब जब बंद होता है तो खाना इसके कहीं ना कहीं या बीच में हल्का सा फंस जाता है, और वो फंसा हुआ खाना अंदर नहीं जाना चाहिए, तो रिफ्लेक्स होता है। रिफ्लेक्स मतलब ब्रेन कहता है ठसा लाओ इसको, खांसो, हमको ठसा लगता है, हम बड़ी तेज खांसते हैं ना, ठसे कहते हैं ठसा लग जाना, खाते खाते खाना जब गले में फंस जाता है एकदम खांसी आती है और फिर वो बाहर निकलता है। तो ये हमारा एक डिफेंस मैकेनिज्म है। जब खाना यहां आके फंसता है तो हमको ठसा लगता है और ये खाना फिर यहां से निकल जाएगा, यहां जाएगा या बाहर आ जाएगा, जो भी होगा। अल्टीमेटली होता है कि बहुत तेज ठसा लगता है तो मुंह का सारा खाना बाहर ही आ जाता है, ठीक है। तो यही है बस ग्लॉटिस एपिग्लॉटिस।
ठीक है, यहाँ पे बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं, तो वो मैंने उसको उस हिसाब से बता दिया ये डायग्राम में ऐसा थोड़ा समझने में प्रॉब्लम रहेगा। ठीक है, ये एपिग्लॉटिस आ गया जो इसको कवर कर रहा है, इस तरीके से देख पा रहे हो। ठीक है, एयर मसल्स टाइप की रहती हैं ये, इसको एयर को अलाउ करेंगी, खाने को अलाउ नहीं करती हैं। आगे आ जाते हैं, तो बात समझ में आ गई। Anatomy की बात करें, larynx is made up of, larynx किस किसका बना हुआ है? The cartilage that gives its structure, एक कार्टिलेज का बना हुआ है जिसका स्ट्रक्चर, जिसका कि लैरिंग्स स्ट्रक्चर बना हुआ है। Ligaments that connect the areas of cartilage and attach your larynx to nearby structures. Ligaments होते हैं जो connect the areas of cartilage, cartilage को कनेक्ट करते हैं और attach your larynx to nearby structure, और लैरिंग्स को आसपास जोड़ के रखते हैं। Membranes which also help hold cartilage together, कुछ मेम्ब्रेन्स भी पाई जाती हैं जो उसको होल्ड करके रखती हैं। मसल्स होती हैं which move your larynx while swallowing, है ना। ये देखो जो लैरिंग्स होता है हमारा, खाना खाते हैं ऊपर नीचे होता है, ये मसल्स होती हैं जो इसको मूव कराती हैं। Help with breathing and produce vocal sound. ठीक है, तो ये यही मसल्स ब्रीथ में कर, ब्रीथ करने में और वोकल साउंड, साउंड निकालने में हेल्प करती हैं। ठीक है, तो उसके स्ट्रक्चर की बात हो रही है। अब देखो यहाँ पे आया the parts of larynx, epiglottis. This flap, flap मतलब हो गया covering of skin covers the opening of your larynx, larynx को कवर करती है। इट कीप्स फूड, ये रखती है फूड एंड अदर पार्टिकल्स को from getting into your respiratory system. Keeps मतलब दूर रखती है, इसकी हिंदी ये निकल के आ गई। It keeps food and other particles from getting into your respiratory system, respiratory system में जाने से दूर रखती है। False vocal cord, false vocal cord और vestibular folds close your larynx when you swallow so that food does not go into your trachea and lungs. ठीक है ना, एक कहता है फॉल्स वोकल कॉर्ड या वेस्टिबुलर फोल्ड्स होते हैं, ये क्या होते हैं, क्लोज हो जाते हैं कब, ठीक है, जब जो लैरिंग्स जब खाना खाते हैं हम लोग तो क्या हो गया, ये बंद हो गए। ठीक है, फॉल्स वोकल कॉर्ड के ऊपर अपना एपिग्लॉटिस रहेगा। Thyroid cartilage, this piece of cartilage on the front of your larynx is often called Adam's apple. ये जो कुन्ना निकला रहता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, थायराइड कार्टिलेज, इसी को हम एडम्स एप्पल कहते हैं। Vocal cord, your vocal cord और vocal folds open, close and vibrate. Sorry, vocal cord क्या होते हैं, इसे ओपन होंगे, क्लोज होंगे, वाइब्रेट होते हैं, जिस तरीके हम साउंड निकालेंगे उसी हिसाब से, और एयर पास होती है उसके अंदर से through to create sound and speech, है ना, कि शायद उन्होंने देखा होगा। ट्राई करो मेरे साथ, कुछ बोलो मेरे साथ ही बोलो, अपना नाम बोलो और हाथ आगे रखो, तो तुम लोगों को फील होगा कि जब जब तुम बात कर रहे हो हवा आगे हाथ से टकरा रही है, यानी कि तुम्हारी पेट के अंदर से हवा उस वोकल कॉर्ड से होकर के आगे हमारे हाथ से टकराती है। ठीक है ना, यानी कि हवा बाहर निकलती है जब भी हम बात करते हैं।
How long is the larynx? Larynx कितना लंबा है? तो लैरिंग्स लगभग 2 इंच लॉन्ग होता है, ठीक है। In adults it's smaller in women than in man, है ना। वुमेन में थोड़ा छोटा होता है। Larger larynx usually means deeper voice, भारी आवाज, जितना बड़ा लैरिंग्स उतनी भारी आवाज होती है। फंक्शन की बात करें तो ब्रीदिंग, क्रिएटिंग साउंड, प्रिवेंट करता है food and other particle from getting into your trachea, lungs and the rest of your respiratory system. बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पे मेन चीज कोशिश करना बच्चों की फोकस करना कहाँ पर, फंक्शन पर। और Anatomy में जितनी चीजें इजीली कवर कर ले जाओ उतनी बातें लिखना। जैसे मान लो ये तुम तीन लिखना चाहते हो यही तीन लिखो, ऊपर से एक दो लाइन लिखना चाहते हो वही लिखो, ठीक है। ऐसा नहीं कि पूरा एकदम रटना है और सब लिखना है, जितना चीजें इजीली याद हो जाए। ऐसे याद नहीं हो रही है तो डायग्राम देख लो, डायग्राम और दोनों को कंबाइन करके लिख लो, जैसा मन करे, ठीक है। क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पर रटने वाला है और खासकर जो बच्चे मैथ से आए हैं उनको थोड़ी सी दिक्कत ज्यादा होगी, देखो क्योंकि पहली बार पढ़ रहे हैं। क्लियर है? ट्रैकिया की बात कर लें अब। अब नीचे क्या आ गया अपना, जो दो मैं बात करता था ना ऊपर, ये फूड पाइप, अब इसको छोड़ देंगे। अब हम किस पे आ गए, सीधा सीधा ट्रैकिया पे आ गए। किस पे आ गए, ट्रैकिया पे आ गए। तो देखो लैरिंग्स यहां तक और इसके नीचे ट्रैकिया स्टार्ट है ये, ठीक है। अब देखो यहां पर, अच्छा कभी ये देखा जो हमारे ट्रैकिया है, विंड पाइप है, वो होती तो मसल्स है ना, मसल्स तो सॉफ्ट होती है काफी। जैसे कि अपना नॉर्मल पानी का पाइप ले लो और पानी के पाइप को कभी खींचो अगर तो वो पाइप ऐसे पिचक जाता है, देखा ना, ऐसे फूक से खींचो तो पाइप क्या होता है, वो पिचक जाता है। अब पिचक जाएगा अगर तो दिक्कत है, पानी नहीं आएगा उसके अंदर, ठीक है ना। तो यही चीज यहां पर है। अगर ये जैसे हम बहुत तेज तेज सांस ले रहे हैं, जब दौड़ रहे हैं, कुछ काम कर रहे हैं, ये पिचक भी तो सकता है। पिचकने के लिए वर्ड इस्तेमाल होता है कोलैप्स, कोलैप्स हो जाना। ये ऐसे पिचक गया और पिचक गया तो हवा नहीं जाएगी, फिर दिक्कत है। तो उसी के लिए यहां पर तुम लोग देखोगे ये जो रिंग टाइप है ना, ये कार्टिलेजेस, ट्रैकियल कार्टिलेजेस लिखा हुआ है, सी शेप की रिंग होती है। ये बता दे रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है। सी शेप की, पीछे कवर नहीं होगी, मतलब ये ऐसी रहेगी, केवल ऐसी, ये ऐसे करके ऐसी लगी हुई है। कार्टिलेज रिंग होती है सी शेप की, ये ऐसे पकड़ के रखते हैं, कितना भी टाइट हवा अंदर बाहर जाएगी कितनी भी तेजी से, ये मसल्स को ऐसे पिचकने नहीं देंगी। कार्टिलेज तो स्ट्रांग होती है, जैसे अपने कान की होती है, ये उस विंड पाइप को पिचकने नहीं देती है, ठीक है ना। बाद बाकी हम देख ही रहे हैं कि जो ट्रैकिया है आगे जाकर के दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है, ठीक है। इनको हम लोग क्या कहते हैं, रूट्स ऑफ राइट लंग, ये है रूट्स ऑफ लेफ्ट लंग। और जो मेन बीच का सेंटर पॉइंट होता है उसे लोकेशन ऑफ कैरिना कहते हैं या इंटरनल रिज बोल देते हैं। और यही दोनों जो निकलती हैं इनको हम लोग क्या कहते हैं, प्राइमरी ब्रोंकाई। फिर जो इसका पार्ट होगा उसको हम सेकेंडरी ब्रोंकाई, फिर जो अगला पार्ट होगा उसे टर्सरी ब्रोंकाई। इस तरीके से नेमिंग होना स्टार्ट हो जाती है।
तो आओ देख लें। The trachea also known as wind pipe, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, विंड पाइप भी बोलते हैं। Is a cartilaginous tube, cartilaginous tube होती है, बिल्कुल मसल्स की बनी हुई नहीं होगी, थोड़ा कार्टिलेज यानी कि जो बोन वाला टाइप का थोड़ा सा हार्ड रहता है। That connects the larynx to the bronchi, जो लैरिंग्स और ब्रोंकाई को कनेक्ट कर रहा है, हम देख पा रहे हैं लैरिंग्स और नीचे क्या है, ब्रोंकाई को ये कनेक्ट कर रहा है। ये allowing the passage of air, passage of air को अलाउ कर रहा है। And so is present in almost all air breathing animal with the lungs, इसीलिए ये ट्रैकिया हर उस एनिमल में मौजूद है जहां पे लंग्स है, ठीक है। The trachea extends from the larynx and branches into the two primary bronchi, ये लैरिंग्स से स्टार्ट होता है और अल्टीमेटली दो ब्रोंकाई में ब्रांच टूट जाता है जाकर के। At the top of trachea the cricoid cartilage attaches it to the larynx, यहाँ पे टॉप पे क्या होता है, सर्कॉइड कार्टिलेज पाए जाते हैं, ठीक है, जो कि लैरिंग्स से अटैच होते हैं। The trachea is formed by number of horse shoe shaped ring, देखो वही आ गया horse shoe shape, C shape, जो सी शेप के कार्टिलेज है ना, joined together vertically by overlying ligament. Vertically क्या है, एक दूसरे के ऊपर जो लिगामेंट्स होते हैं ना इस टाइप से, उससे जुड़े हुए हैं। And by trachealis muscles at their ends, और जो उसका अंत होता है आखिरी में जाकर के यहाँ पर वो ट्रैकिलिस मसल से जुड़े हुए होते हैं। The epiglottis closes the opening to the larynx during swallowing, ठीक है। अब यहाँ पे एपिग्लॉटिस की बात कर दी, क्लोज करता है opening to larynx during swallowing, यहाँ पे खैर इसकी जरूरत नहीं थी, लेकिन हाँ ये horse shoe shape, C shape बताया मैंने, सी शेप का तो हॉर्स शू शेप भी बोल सकते हैं, हॉर्स का शू ऐसा ही होता है ना, लोहे का बना हुआ, ठीक है। तो इस टाइप से ट्रैकिया को तुम क्या कर सकते हो, इसकी anatomy को डिफाइन कर सकते हो, मतलब anatomy को एक्सप्लेन कर सकते हो। What is tracheobronchial tree, ये क्वेश्चन आ सकता है कि ट्रैकिया ब्रांचियल ट्री क्या है। लंग्स को हटा दूं, ट्रैकिया और ये पार्ट निकले हुए हैं इस टाइप से ना, यही क्या हो गया, ट्रैकियो ब्रांचियल ट्री हो गया। देखो ये इस टाइप से, ठीक है, और ऐसे ऐसे निकला रहता है, तो यही क्या है, ट्रैकियो, ट्रैकिया और ब्रोंकाई का ट्री बन गया ये। क्लियर है? तो इसी को हम ट्रैकियो ब्रांचियल ट्री बोल देते हैं, पता होना चाहिए। क्या बोल रहा है, your trachea is part of your tracheobronchial tree, trachea उस ट्री का पार्ट है। The tracheobronchial tree is where air travels to your lungs, tracheobronchial tree वो है जहां पर एयर ट्रेवल करती हुई लंग्स में जाती है एंड एक्सचेंज गैसेस, और फाइनली गैसेस एक्सचेंज हो जाती है एल्वोलाई में जाकर के, जो कि देखेंगे अभी हम आने वाले उसमें पॉइंट्स में। कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन, ठीक है, जो, जो गैसेस कौन सी होती है, CO2 और ऑक्सीजन जो एक्सचेंज होती है। Your tracheobronchial tree include, tree में क्या क्या होता है, ट्रैकिया हो गया ऊपर वाला, ब्रोंकाई हो गया और ब्रोंक्योल्स हो गए, ठीक है, ब्रोंकाई और ये लिख दिया यहां पर ठीक है कि क्या है, ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स, ब्राउन की ओल्स पढ़ा कैसे जाएगा, ये चियोल्स नहीं पढ़ेंगे, ब्रोंकियोल्स पढ़ेंगे। The lower portion of your bronchi that get smaller and spread out through your lungs, lower portion और जाके फैलना शुरू हो जाता है, ठीक है। ये सब बातें पता है, हम सबको पता है। ट्रैकिया, ट्रैकिया के बाद ब्रोंकाई आ गए, ब्रोंकाई के बाद और फैलना शुरू होता है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रोंकियोल्स बोलते हैं। Anatomy की बात करें अगर, अभी हमने ट्रैकियोब्रोंकियल ट्री की बात करी थी, अब हम लोग उसकी ट्रैकिया की Anatomy की बात करें। In most people trachea is about four inches, चार इंच का होता है, लगभग दस centimetre long, about the width of your hand, चौड़ाई हाथ के बराबर होती है। It is about an inch wide, जो मोटाई है इसकी वो इंच के बराबर होती है, ठीक है। About as big across as an adult finger, है ना, जैसे जो अडल्ट फिंगर की हम बात करें तो उसके बाद थोड़ी सी Anatomy लोकेशन की बात करें, your trachea sits in your lower neck and upper chest, upper chest and lower neck, यहीं तक ही तो होता है, ये यहां से और यहां, बस इतना खत्म, है ना। टेन सेंटीमीटर लॉन्ग ही तो है ये, इतना टेन सेंटीमीटर लॉन्ग हो गया, यहां से आके ऐसे खुल जाएगा, यहाँ लंग्स है हमारे, ठीक है। तो ये सब चीजें इसमें कुछ खास नहीं है। In diagram of your trachea and other respiratory organ, you can see the trachea between the top lobes of the lungs. It is in front of your esophagus. Esophagus के सामने होता है ट्रैकिया, यानी कि ईसोफेगस पीछे होगा, ट्रैकिया आगे होगा, ठीक है। पार्ट्स ऑफ ट्रैकिया की बात करें तो सर्वाइकल ट्रैकिया जो नेक में पाया जाता है, थोरेसिक ट्रैकिया जो चेस्ट में पाया जाता है। स्ट्रक्चर ऑफ ट्रैकिया की बात करें, your trachea is made up of sixteen to twenty rings of cartilage. जो कार्टिलेज की बात बता रहा था मैं, गोल गोल रिंग्स होती हैं। Cartilage is a firm yet flexible tissue, ये काफी फर्म होता है, मजबूत होता है, लेकिन फ्लेक्सिबल होता है, उसे मोड़ा जा सकता है। अब moist tissue called mucosa lines each ring of tracheal cartilage. एक म्यूकोसा रिंग, रिंग होती है, सॉरी म्यूकोसा लाइंस, moist tissue, tissue होता है म्यूकोस, म्यूकोसा का बना हुआ, ठीक है, वो उसकी एक परत होती है जो ट्रैकियल कार्टिलेज को, जो रिंग ऑफ ट्रैकियल कार्टिलेज है उसको कवर करके रखती है। Mucosa have cells called goblet cell, goblet cell produces a sticky substance called mucus, ठीक है ना। जो रिंग है इस तरह से पकड़, अच्छा रिंग एक इस तरह से उसका हिस्सा ही है ट्रैकिया का, ठीक है ना। तो अंदर की तरफ इसकी क्या है, म्यूकोसा की लाइनिंग है, इसकी परत में एक सेल्स पाए जाते हैं गोबलेट सेल। गोबलेट सेल क्या कर रहे हैं, स्टिकी सब्सटेंस कॉल्ड म्यूकस, ये म्यूकस को क्या कर रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ध्यान रखना कि जो गोबलेट सेल्स हैं वो कहां पाए जाते हैं, रिंग्स ऑफ ट्रैकियल कार्टिलेज में पाए जाते हैं, रिंग्स में है ये, ठीक है। When you inhale the mucus trap dust, जब आप इनहेल करते हो, सांस ले रहे हो, तो जो म्यूकस होता है, गाढ़ा गाढ़ा जो नाक जैसा चिपचिपा पदार्थ होता है, वो डस्ट को ट्रैप कर लेगा, पकड़ लेगा। अदर स्मॉल डेब्रीज, डेब्रीज बताया मैंने, उनको ही पकड़ लेगा और उसको लंग्स तक नहीं जाने देगा। In the trachea's inner layer, सबसे अंदर लेयर की बात करें, you have small hair like structure called cilia, छोटे छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर भी पाए जाते हैं। तो यहाँ पे ना ऐसे हेयर लाइक स्ट्रक्चर भी पाए जाएंगे, ठीक है, जिसे हम सीलिया कहते हैं। Cilia move in rhythm to push mucus out of your trachea so that your You either expel or swallow it, ठीक है ना। तो ट्रैकिया क्या करती है, जब हम लोग कफ हो जाता है ना, खांसते हैं, गड़र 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 सा होता है, तो वो कफ है या कभी किसी और वजह से कफ बन गया है। कफ जनरली क्यों बनता है, कोई पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल अगर आ गया है तो हमारे, अ, जो इम्यून सिस्टम है उससे लड़ने के लिए आ जाता है। जब लड़ता है तो म्यूकस बन जाता है, कफ जैसा बन जाएगा। तो सीलिया क्या है, एक रिदम में चलती हैं और रिदम में चलेंगी इस तरीके से तो उस कफ को ऊपर ढकेलती हैं। तो दो चीजें होंगी, गले में आने के बाद या तो उसको हम थूक देंगे, या कई बार थूका नहीं जाता है, या क्योंकि ऐसे जगह, ऐसे पॉइंट पे होता है तो हम उसको निगल जाते हैं। पेट में जाकर के ये जो म्यूकोसा है या ये जो कफ है ये अपने आप एसिड में गल जाता है। तो निगल जाओ तो दिक्कत नहीं है, थूक दो तो दिक्कत नहीं है, दोनों चीजें ठीक है। Between each ring of cartilage, जो रिंग थी उनके बीच में in your trachea you have a muscles called the trachealis. Her ring के बीच में मसल्स पाई जाती हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रैकियलिस कहते हैं, ठीक है। ट्रैकियल कार्टिलेज और कार्टिलेज के बीच में हम मसल्स पाई जाएंगी, इसे हम क्या कहेंगे, ट्रैकियलिस कहेंगे। When you expel mucus through a cough, your trachealis muscles contract to help you expel air more forcefully, ठीक है ना। ये कॉन्ट्रैक्ट करती हैं इससे कि बहुत ताकत लग करके वो म्यूकस क्या हो सके, बाहर की तरफ आ सके, ठीक है। तो हर एक लाइन में कुछ पॉइंट छुपे हुए हैं, जितने इजीली तीन तीन एनाटॉमी या स्ट्रक्चर में तीन तीन चार चार मैक्सिमम पांच पांच पॉइंट याद कर लेंगे आप लोग, ठीक है, जिससे कि अगर एनाटॉमी लिखने को आ जाती है, बहुत ज्यादा संभावना है कि एनाटॉमी फंक्शन साथ में लिखने को आएगा, ठीक है ना, तो लिख पाओगे आप। फंक्शन ट्रैकिया क्या है, केवल एयर को लेके जाना। Trachea main function to carry air and in and out of your lungs because it is a stiff flexible tube, it provide reliable pathway for oxygen to enter your body, ठीक है ना, उसकी जरूरत नहीं, मेन ये आ गया कैरी एयर, और कोई काम नहीं है इसका। क्लियर होगी बात। नाउ ब्रोंकाई, ब्रोंकाई की बात करें, अब bronchus is a passage और airway in the lower respiratory tract that conducts air into the lungs. यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर है, तो देखो ऊपर ट्रैकिया आ गया था, ये रिंग्स थी, ऊपर लैरिंग्स है। सबसे पहले जो पार्ट करते हैं बड़े-बड़े, जो सबसे मेन है, इसको हम प्राइमरी ब्रोंकाई कहते हैं। क्या कहते हैं, प्राइमरी ब्रोंकाई, या सिंगुलर में ब्रोंकस भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, ब्रोंकस, सिंगुलर, सिंगुलर में क्या बोल देंगे, ब्रोंकस, ठीक है। अब उसके बाद फिर जो ब्रांच निकलती है उसको हम बोलते हैं दिस सेकेंडरी ब्रोंकाई। फिर जो ब्रांच निकलेगी उसको हम लोग क्या कहेंगे, टर्सरी ब्रोंकाई, ठीक है ना। जैसे जैसे ब्रांच बढ़ती जाएंगी उसी तरह प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी ब्रोंकाई नाम पड़ता जाएगा। तो देखें जरा, अब bronchus is a passage, bronchus एक रास्ता है in the lower respiratory tract, lower यानी कि नीचे आ गए हम लोग, ठीक है, that conduct air into the lung, जो फाइनली एयर्स को लंग्स में लेके जा रही है। द फर्स्ट और primary bronchi to branch from the trachea at the carina are the right main bronchus and the left main bronchus. तो सबसे पहले प्राइमरी ब्रोंकाई है, ठीक है, ये वाला पार्ट जो था ये क्या था, कैरिना था, इसका मेन पॉइंट।
ठीक है, तो ये डिवाइड हो जाता है प्राइमरी ब्रोंकाई, एक लेफ्ट में जा रही है और एक राइट में जा रही है। These are the widest bronchi, ये सबसे मोटे ब्रोंकाई होते हैं प्राइमरी वाले, and enter the right lungs and the left lung at each hilum. Hilum मतलब जहां पे लंग्स में घुसता है। The main bronchi branch into narrower secondary bronchi, जो मेन होता है फिर वो और ब्रांच होता है, इसे सेकेंडरी ब्रोंकाई कहते हैं और लोअर ब्रोंकाई भी कहते हैं। And these branch into narrower tertiary bronchi और सेगमेंटल ब्रोंकाई। टर्सरी को हम लोग सेगमेंटल भी बोल दे, बोल देते हैं। Further division of segmental bronchi are known as fourth order, fifth order, और आगे जाके बारीक ब्रांचिंग होती रहती है, होती रहती है, और महीन तो उसे फोर्थ फिफ्थ ऑर्डर बोलते रहते हैं। आगे जाके और ब्रांचिंग और ब्रांचिंग और ब्रांचिंग और पतले पतले होते चले जाते हैं ये। ठीक है, देख लो यहाँ पे, यहाँ तक, यहाँ टर्सरी ब्रोंकाई तक रिंग दिखाई दे रही है हमको, कार्टिलेज रिंग जो उसको पिचकने नहीं देंगी। ओके, और ऑर्डर सेगमेंटल ब्रोंकाई और ग्रुप टुगेदर है सब सेगमेंटल ब्रोंकाई, इसको हम लोग सब सेगमेंटल ब्रोंकाई भी कहते हैं जब ग्रुप कर देंगे एक साथ। तो ब्रोंकाई when to narrow, जब बहुत ज्यादा पतली होती है, to be supported by cartilage, कि अब वहां पर कार्टिलेज रिंग की हमें जरूरत नहीं है, बहुत पतली हो चुकी है, अब कार्टिलेज रिंग वहां पे सेट नहीं हो पाएगी, आर नोन एज ब्रोंक्यूल्स। यानी कि समझो बात को, ठीक है ना, ये बहुत महीन महीन महीन, और अल्टीमेटली क्या होगा, जब बहुत महीन हो जाएगा तो उसके बाद अल्टीमेटली ये है ब्रोंक्यूल्स, ये क्या है ब्रोंक्यूल्स, और ब्रोंक्यूल्स के लास्ट में जाकर के फिर क्या आ जाते हैं, एल्वियोलाई आ जाती है। बात समझ में आ रही है? तो सबसे लास्ट, सबसे महीन, सबसे पतली जो ब्रोंकाई हो जाएगी उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रोंक्यूल्स बोलते हैं। ठीक है, पार्ट होते चले जाएंगे, होते चले जाएंगे ना डिवीजन, और महीन और महीन और महीन। देखो यहां तक तो ये कार्टिलेज रिंग हमको दिख रही है साफ साफ, इतना महीन हो जाएगी कार्टिलेज रिंग वहां फिट ही नहीं हो सकती है, तब उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रोंक्यूल्स बोलते हैं। क्लियर है? No exchange, very important, mark कर लेंगे बेटा इसको, यहां से क्वेश्चन आता है। No gas exchange take place in the bronchi. Bronchi केवल पैसेज है रास्ता पहुंचाने का, वहां पे गैसेस का एक्सचेंज नहीं होता है। वन मार्क्स क्वेश्चन तुम्हारा आ सकता है ये। Anatomy की बात करें अब, ठीक है। Your bronchi have two main primary और फर्स्ट। अच्छा anatomy हम वो जो ऊपर थी उसको भी हम anatomy बोल सकते हैं, ठीक है। The lower bronchi, segmented bronchial, ठीक है। ब्रोंकाई कैसा लिखता है, लोकेशन, लोकेशन कहां पर है, जो ऊपर लिखा वो भी उसकी anatomy में काउंट हो जाएगा, ये डबल सा हो गया एक तरह से, ठीक है। ये चीज भी इसकी Anatomy में आ जाएगा, ठीक है। चाहे इसको ऐसे लिख दो, राइट और लेफ्ट आ गया, ठीक है, फिर your left bank के वाइडेस्ट पोर्शन बड़ा, वही ऊपर वाली चीजें लिखी हुई है यहाँ पर, डबल हो गई है, कोई दिक्कत नहीं। What do bronchi look like, कैसा दिखता है, ट्रैकियोब्रोंकियल ट्री की तरह दिखता है हमको। ये लोकेशन की बात करें, primary bronchi are the are the left and right main bronchi in the upper portion of your lungs, ठीक है। लोकेशन हो गई secondary bronchi near the middle of your lung, बीच में आ गया लोअर, ठीक है। तो इसमें कुछ खास नहीं था, जो ऊपर उन्होंने बताया उसी को यहाँ पॉइंट्स में तोड़ के लिख दिया मैंने, ठीक है। इसका ध्यान नहीं दिया, ऊपर वाला हटा देना चाहिए था, या चलो ये हटा देना चाहिए था, एक ही चीज है, वो लिख दो चाहे ये लिख दो। Anatomy यहाँ पर इसकी क्या हो जाती है, खत्म हो जाएगी इसकी। फंक्शन, फंक्शन की बात करें तो your bronchi carry air to and from your lungs, air को लेके जाती है लंग्स के पास और लंग्स से लेके आती है, to and from. The bronchi also help moisturise the air you breathe and screen out foreign particle. ये साथ साथ में क्या कर रही है, एयर को मॉइस्चराइज कर रही है और जो फॉरेन पार्टिकल है उसको स्क्रीन आउट कर रही है, मतलब हटा दे रही है, छान दे रही है। Your airways lined with cells that create mucus, mucus create होता है वहां पर, mucus keeps your airway moist, ठीक है। It also traps bacteria, virus, fungi and other particle, है ना, हर चीज को अलग कर देगा, मतलब एयर को फिल्टर कर देती है पूरी तरीके से। The bronchi are lined with cilia, वहां सीलिया भी पाए जाते हैं, टिनी हेयर लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। सीलिया का फंक्शन हम पहले देख चुके हैं और वो सारी बातें यहाँ लिखी हुई है, ठीक है। तो लगभग वो सेम सेम आ गया है, जो पहले ट्रैकिया वाला पार्ट था वही सारे इसके अंदर ही पाया जाएगा, सीलिया, म्यूकस, ठीक है, वो सारे फंक्शन इसके अंदर आ जाएंगे सेम सेम। अब बात करें लंग्स की, बेटा देखो लंग्स, लंग्स जितनी बातें हमने ऊपर पढ़ी हैं, यानी कि ब्रोंकाई से आगे आकर के, तो लंग्स के अंदर वो सारी चीजें आ जाएंगी। देखो प्राइमरी, दोनों प्राइमरी एंटर कर रही हैं, उसके बाद ये सा-, ये कहाँ चलेगा, लंग्स के अंदर चलेगा। तो यहाँ पे हमें सिर्फ एक चीज का ध्यान रखना है लंग्स में, बाकी कुछ नहीं है लंग्स में, कि इसके ना जो ये देखो अपना जो ये वाला है राइट वाला पार्ट है, उसका एक, दो और तीन पार्ट है, ठीक है। और ये मिडल लोब, सुपीरियर लोब और ये इंफीरियर लोब, सबसे नीचे वाला को क्या बोलते हैं, इंफीरियर लोब, सबसे नीचे वाला। ये जो कट है इसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल फिशर, ये जो कट लगा हुआ है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑब्लिक फिशर। इसी तरह लेफ्ट वाले पे आ जाएंगे तो सुपीरियर लोब ऊपर वाला और ये इंफीरियर लोब, इसके दो हिस्से होते हैं, इसके तीन हिस्से होते हैं और बीच में यहां पर एक कट होता है, ये ऑब्लिक फिशर। बाद बाकी इसके अंदर वही सारी चीजें ऊपर वाली रिपीट कर रखी है मैंने, ठीक है, पढ़ोगे तो मिल जाएगा। Lungs make you large part of a respiratory system, which is, is the network of organs and tissue that allow you to breathe. You have two lungs, one on each side, दोनों साइड में एक एक लंग्स होते हैं, which is also called the thorax. इसको हम लोग थोरेक्स ही बोल देते हैं, ठीक है, चेस्ट वाला पार्ट जो होता है। Uh, your thorax is the area of your body between your neck and your abdomen. Neck और एब्डोमेन के बीच में होता है ये, ठीक है, बच्चों वाली चीजें हैं।
The lungs on your right side is divided into three lobes. वो थ्री लोब्स में डिवाइड हो रखा हुआ जो मैंने बात है, तीन लोब्स में डिवाइड है, the superior, the middle, the inferior. It's shorter than your left, ये छोटा होता है लेफ्ट लंग से, but also wider than your left lung, but चौड़ा होता है लेफ्ट लंग से। Both of your lungs are covered with protective covering का ल्यूरल टिश्यू, ये मार्क कर लेंगे। लंग्स के ऊपर की एक कवरिंग होती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ल्यूरल मेम्ब्रेन कहते हैं, ठीक है, वो ल्यूरल टिश्यू की बनी हुई होती है। लेफ्ट लंग की बात करें, your left lung has two lobes, इसके दो लोब्स हैं, एक दो, the superior and the inferior. Your left lung is smaller than the right because your heart is where the middle lobe. Heart होता है यहाँ पे, देखो ये स्पेस देख रहे हो, ये यहाँ पे हार्ट होता है, इसलिए थोड़ा सा इसका साइज क्या छोटा हो जाता है। Your left lung has two parts that your right lung doesn't have, the cardiac notch, इसे कार्डियक नॉच कहते हैं, मार्क कर लेंगे इसको वन मार्क्स क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल मार्क करेंगे कार्डियक नॉच कहां पाया जाता है, ठीक है। वेयर your heart fits, यहाँ पर हमारा हार्ट रहता है। And the lingula and extension of the superior lobe, ये देख रहे हो, ये एक्सटेंशन हल्का सा पार्ट निकला हुआ रहता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लिंगुला बोलते हैं। आगे आते हैं, लोकेशन सिंपल है, your lungs are located in your chest, chest में लोकेटेड है। Your thoracic cavity is the name the space that contain your lung, इसको हम क्या कहते हैं, थोरेसिक कैविटी कहते हैं ना। human anatomy और फिजियोलॉजी में कैविटीज पढ़ी थी हम लोगों ने, याद आया, ठीक है। Your lungs rest on a muscles called diaphragm, इसके नीचे जो मसल्स होती हैं इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डायफ्राम कहते हैं। क्लियर है बातें? What do lungs look like, पानी वानी डाल लो, पानी वानी पी लो, ठीक है। मैंने कहा था थोड़ा सा लेक्चर ये लंबा हो जाएगा, ठीक है। ब्रेक ले लो आराम से, दो मिनट का पॉज कर लो वीडियो को, मुंह पे पानी चमक लो, ठीक है। बोरिंग नहीं करना, कॉपी पेन लेके बैठे और लग रहा है कि तुम्हें कि नहीं यार अब तो बहुत ज्यादा हो रहा है, तो यहाँ पॉज कर दो, फिर कुछ देर के बाद वीडियो देख लेना, क्योंकि पूरी anatomy है यहाँ पर, ठीक है ना। चीजें थोड़ी सी समझ में आ रही होंगी मुझे पता है, लेकिन anatomy में थोड़ी दिक्कत आ रही होगी। कुछ नहीं तो एक बार में पहले अटेम्प्ट में क्या कर लो, फंक्शन सबके याद कर डालो, फिर दूसरे अटेम्प्ट में धीरे धीरे एक एक करके दो दो करके सबकी anatomy को याद करना, ठीक है ना। बात क्लियर है? आओ, what do lungs look like, lungs दिखती कैसे? Healthy lungs are pinkish grey, pinkish और ग्रे कलर की होती हैं। You have probably seen photographs, तुमने शायद फोटोग्राफ देखे हुई हो, है ना, गूगल वगैरह पे, यूट्यूब वगैरह पे। Compare the lungs of people who smoke to the lungs of people who don't. ये भी देखा है जो लोग स्मोक करते हैं उनका काला सा लंग्स हो जाता है, और जो स्मोक नहीं करते उनका पिंक कलर का रहता है। Damage lung are darker grey and can have black spots in them. Darker grey होता है और काला धब्बे पाए जाते हैं जो कि खराब होती है स्मोक करने वालों का। Your triangular shape right and left lung look like a bit like ears of elephant, है ना, जैसे एलिफेंट के कान होते हैं बड़े बड़े, उसकी तरह दिखाई पड़ता है, ठीक है। A typical lung in human adult weighs about 2.2 pounds, एक पाउंड वन पाउंड इक्वल टू लगभग point two four five zero gram. अब आइडिया लगा लेना, है ना, लगभग आधा किलो के आसपास होता है, ठीक है। कितनी चौड़ाई है, कितनी लंबाई है, ठीक है। फंक्शन की बात करें जो कि इंपॉर्टेंट है, your lungs make oxygen available to your body and remove other gases such as carbon dioxide from your body, है ना। ऑक्सीजन देती है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल देती है। This process take place 12 to 20 times per minute, यानी कि जितनी एक मिनट में हम जितनी बार सांस लेते हैं उतनी बार ये प्रोसेस होती है। व्हेन यू इनहेल, सूंघते हो नाक से और माउथ से, air travel down your pharynx, air pharynx से होता हुआ पास थ्रू योर लैरिंग्स, ठीक है, एंड इनटू योर ट्रैकिया, और फाइनली कहां चला जाता है वो, ट्रैकिया में चला जाता है, हमारे विंड पाइप में चला जाता है, ठीक है। Your trachea is divided into two air passage called bronchioles, ठीक है। ट्रैकिया होता है, ब्रोंकियोल्स होते हैं, वन ब्रोंकियोल है ना लेफ्ट लंग में चला जाता है, दूसरा राइट में चला जाता है। For your lungs to perform their best, your airways need to be open when you inhale. Lungs तभी अच्छा परफॉर्म कर पाएगी जब आपके जो एयर ट्यूब्स हैं वो खुले रहे जब आप सांस लेते हो, ठीक है, या सांस छोड़ते हो। They also need to be free from inflammation, swelling, swelling वगैरह नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज क्या सांस लेने में दिक्कत हो जाएगी। And abnormal amount of mucus, कोई भी म्यूकस नहीं होना चाहिए, जो हम देखेंगे आप जब सेकंड ईयर में जाएंगे, जब हम लोग अस्थमा वगैरह पढ़ेंगे तो म्यूकस वगैरह हो जाता है, स्वेलिंग वगैरह हो जाती है, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत आती है। Your bronchial tube lead to a smaller air passage called bronchi, bronchi और छोटे पार्ट में टूटता है, इसे ब्रोंकाई कहते हैं, एंड देन इनटू ब्रोंकियोल्स, ठीक है, वही सारी कहानी है, फिर वो ब्रोंकियोल्स में टूट जाता है। तो ब्रोंकियोल्स टूटने का मतलब अल्टीमेटली जहां पे डिवाइड होकर पहुंचता है वो। Bronchioles end in a tiny air sacs called alveoli, जो कि अगला पार्ट आने वाला है। ब्रोंकियोल्स अल्टीमेटली किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, एल्वियोलाई में, where oxygen is transferred from inhaled air to your blood. Finally यहां से जो हमने ऑक्सीजन ली है वो कहां पहुंचती है, ब्लड में पहुंचती है ना। सेकंड लेक्चर जो आएगा मैकेनिज्म, वहां पे इसको हम डिटेल में समझेंगे। Okay, alveoli look like clusters of small round fruit, छोटे छोटे फ्रूट्स की तरह दिखाई पड़ता है ये, ठीक है। After absorbing oxygen the blood leave your lungs and is carried to your heart, ठीक है ना। ये हमने देखा था लंग्स में, लंग्स बोल रहा हूँ सॉरी, हार्ट वाले पार्ट में लंग्स से होता हुआ फिर वहां से ब्लड कहाँ पहुंचता है, हमारे हार्ट में पहुंचता है ऑक्सीजन लेकर के। From there it pumps through your body to provide oxygen to cells of your tissues and organs. यानी कि ये लंग्स के फंक्शन में कुछ नहीं है भाई, मेन फंक्शन तो उसका क्या है, हवा को ऑक्सीजन और CO2 को एक्सचेंज कराना। लेकिन थोड़ा सा और चीजें लिख दी है, क्या क्या चीजें हैं इसके बाद ब्रोंके, ब्रोंकियोल्स, एल्वियोलाई का पार्ट लिख दिया, जिससे कि इसके फंक्शन में कुछ दो चार बातें लिख सको, ठीक है। Your respiratory system prevent harmful substance, ठीक है, हार्मफुल सब्सटेंस को रोकता है। Small hair in your nose, nose में छोटे छोटे हेयर होते हैं, वो क्लीनिंग सिस्टम का काम करेंगे। म्यूकस आता है, ठीक है, sweeping motion of cilia, cilia का मोशन क्या करता है, वही सारी चीजें, म्यूकस, हेयर और सीलिया, वही सारे फंक्शन लिख दिए हैं। Interesting facts about your lungs, ठीक है, फंक्शन वही सारे सेम है, बार बार वही आ रहे हैं, तो उसको रीड कर लोगे। फैक्ट की बात करें जरा लंग्स की, तो देखो यहाँ पर कुछ फैक्ट्स हैं लंग्स को लेकर के, याद नहीं करना, काट देंगे इसको जस्ट फॉर नॉलेज।
You can have lobes of your lungs removed and live, ठीक है, जो तीन तीन लोब थे ना, कोई एक आध लोब अगर हटा दो, खराब हो जाए, तब भी आप जिंदा रहेंगे। You can even live with only one lungs, एक साइड का लंग्स हटा दो तब भी आप जिंदा रहेंगे, ठीक है। Lungs are the only organ in your body that will float, ये एक इकलौता ऐसा ऑर्गन है जो पानी में डाल दो तो तैरेगा, ऑब्वियसली बात है इसके अंदर हवा होती है। Exercise can help you increase your lung capacity, exercise से आपकी लंग कैपेसिटी बढ़ती है, इसलिए रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। और टिपिकल अडल्ट है 300 से 500 मिलियन ऑफ एल्वियोलाई। एल्वियोलाई जो अभी अगला पार्ट आ रहा है इसको हम देखेंगे डिटेल में। एल्वियोलाई क्या होते हैं, लास्ट में जाकर के जो ये बैलून टाइप के स्ट्रक्चर बन जाते हैं। डायग्राम में दिखा दूं कितने हैं, 300 से 500 मिलियन। ये देखो अंत में दिस इज द आखिरी में जाकर क्या हो गया ये ब्रोंक्यूल्स, और ब्रोंक्यूल आखिरी में जाकर किसमें कन्वर्ट हो गया ये, this is the alveoli, alveoli, ठीक है ना। यहाँ पे देखो जरा एल्वोलाई इस टाइप से दिख रहा है ये, ठीक है। इसके अंदर, या फिर हम इसको ऐसे इमेजिन कर सकते हो, एक बैलून ले लो, फुला लो, उसके ऊपर धागा लपेटो, उन धागों को ब्लड वेसल समझो। क्या समझो? ब्लड वेसल जो हार्ट से आई हुई हैं और वापस हार्ट में चली जाएंगी, ठीक है ना। तो ये ब्लड वेसल्स है। नीली वाली कौन सी है? जो हार्ट से CO2 को लेके आई हुई है ना, एक्सचेंज करना है। और लाल वाली कौन सी है? जो एक्सचेंज हो चुका है वापस से हार्ट में जा रही है। तो ये ऐसे छोटे छोटे गुब्बारे जैसे बैलून टाइप के कम से कम 300 से 500 मिलियन है ना, one million equal to one million equal to ten lakhs. तो सोचो 300 से 500 मिलियन होते हैं, बहुत ज्यादा है। तब कहीं जाकर के हम इतना फास्ट सांस लेते हैं, हमारी बॉडी काम करती है, ठीक है ना। तो <clears throat> ये आ गया अपना। अब लास्ट टॉपिक देखते हैं अपना एल्वियोलाई, है ना। लंग्स के अंदर की सारी बातें थी। अगर लंग्स कभी आ जाता है, क्योंकि मेन अगर लंग्स को ना पड़ा, लंग्स के अंदर सारी चीजें आ गई, ब्रोंकाई आ गया, ब्रोंक्योल आ गया, एल्वियोलाई भी आ जाता है, सब आ जाता है लंग्स के अंदर। तो लेकिन अलग से जहां इसको जरूर बेटा इसको आईएमपी लिख देना, एल्वियोलाई ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अब pulmonary alveolus, plural alveoli, singular बोलते हैं तो एल्वोलस एक को पकड़ेंगे अगर, और प्लूरल की बात करेंगे तो एल्वोलाई, ठीक है। बात समझ में आई, सिंगुलर और प्लूरल का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, ओके। तो अब ये क्या कह रहा है यहां पर, सिंगुलर प्लूरल क्लियर हो गया। इसको हम लैटिन में एल्वोलस मतलब little cavity, also known as air sac, sac मतलब पाउच या space, air space is one of million of one of million of hollow distensible cups, distensible मतलब जो फूल सकते हैं, कप शेप कैविटीज, कैविटीज होती हैं in the lungs where pulmonary gas exchange take place. यहां पर पल्मोनरी गैसेस, पल्मोनरी मतलब लंग्स के जो गैसेस का एक्सचेंज होता है, मतलब गैसेस का एक्सचेंज होता है। Oxygen is exchange for carbon dioxide at the blood air barrier between the alveolar air and the pulmonary capillary, ठीक है। बैरियर यहां पर क्या है, उसका वही जो लेयर होती है, मतलब ये एल्वियोलाई की लेयर है, बता दूं मैं, बैरियर देखो एल्वोलाई है, ये कैपिलरीज है, दो, दो चीजें हैं, एक इसकी लेयर है, एक ये ब्लड वेसल की लेयर है। यहां से O2 यहां आ रही है और यहां से CO2 यहां जा रही है, CO2 फिर बाहर निकल जाएगी, O2 आगे चली जाएगी, ठीक है। पल्मोनरी मतलब लंग्स होता है। Alveoli make up functional tissue of mammalian lungs known as lung parenchyma, ठीक है। एल्वोलाई क्या करती है, बनाती है functional tissue of mammalian lungs. Lungs में जो मेन टिश्यूज हैं जिसको हम पैरेन्काइमा कहते हैं उसको बनाती है, which takes up 90% of the total lung volume. जो टोटल लंग वॉल्यूम कितना है 90% उसको कवर अप करती है, ठीक है। ये छोड़ सकते हो इस लाइन को, कोई जरूरी नहीं है। मेन हमारा ऊपर का पार्ट जो था वो कवर अप कर रहा है कि एल्वोलाई क्या है और क्या काम कर रही है, ठीक है। आगे आते हैं, तो मेरे ख्याल से ये कब, आ, क्या कहते हैं, बात समझ में आ रही होगी कि एल्वोलाई क्या है, ठीक है। तो डायग्राम क्लियर हुआ हमें। ये देखो एल्वियोलर सैक है, ये एल्वियोलर डक्ट है, ये म्यूकस ग्लैंड पाई जाती है, म्यूकोसल लाइनिंग है यहाँ पर, ठीक है। कैपिलरी बेड मतलब ढेर सारी ब्लड कैपिलरीज जो कि हार्ट से आती है और फिर वापस हार्ट को चली जाती है, इसके ऊपर ऐसे लिपटी हुई रहती है। अब इसकी Anatomy देख लेते हैं। Alveoli are the smallest structure in the respiratory system, सबसे छोटे स्ट्रक्चर यही होते हैं। They are arranged in cluster, झुंड में अरेंज होते हैं थ्रू आउट द लंग्स, पूरे लंग्स में। At the ends of branches of your respiratory tree, respiratory tree के आखिरी में एक फल के टाइप ऐसे लटके रहते हैं, ये रहते हैं, which is a tree like structure of passageway that bring air into the lungs. और ये फाइनली जो एयर होती है इसके अंदर आती है, ठीक है। The walls of the alveoli are very thin, बहुत पतली होती है इसकी जो वॉल्स होती हैं, दीवार होती है। This lets oxygen and CO2 pass easily between the alveoli and capillaries which are very small blood vessels, ठीक है। कैपिलरीज जो मैंने अभी बता दिया कि ये इस तरह से समझ लेंगे, तो यहां से अब एक्सचेंज होना क्या होता है, आसान हो जाता है। Oxygen can pass from alveoli to capillary because the concentration of oxygen is lower in the capillaries. ये वाली बात ही मैंने समझाई थी, अभी और डिटेल में समझ लोगे आगे जा करके। यहां पर जो प्रेशर ऑफ O2 होता है वो कम होता है और यहां पर जो प्रेशर ऑफ O2 होता है वो ज्यादा होता है, तो यहां से यहां डिफ्यूजन हो जाता है इसका। और CO2 का प्रेशर यहां ज्यादा होता है, CO2 का प्रेशर यहां कम होता है, तो CO2 यहां से यहां चली जाती है। सिंपल डिफ्यूजन हो रहा है, डिफ्यूजन हो रहा है सिंपल, ठीक है ना, ठीक है, okay. Alveoli also contain immune cells called alveolar macrophages. यहां पर हमारे पास क्या इम्यून सेल्स भी पाए जाते हैं। Macrophages are like the garbage truck of the immune system. Garbage truck है, कूड़ा करकट को बाहर ले जाने वाले। These cells phagocytize और ईट डेब्रिस, जो भी वेस्ट अगर फाइनली यहां तक आ गया है कोई कूड़ा करकट सांस से चलते चलते, तो मैक्रोफेजेस फाइनली उसे खा पी के खत्म कर देंगे।
Macrophages clean up any particle that are breathed in and make it to alveoli. Finally breathe होकर के जो एल्वोलाई तक आ गया है, जैसे मैंने बताया कि वो मैक्रोफेजेस को खा पी के खत्म कर देंगे। They also remove dead cells and bacteria. Dead cells और बैक्टीरिया को भी ये रिमूव कर देते हैं। Alveoli are lined by a fluid called surfactant. Alveoli के अंदर एक परत होती है, एक, आ, एक समझ सकते हो, एक फ्लूइड, फ्लूइड है ना, एक तरल पदार्थ पाया जाता है जिसको हम सर्फेक्टेंट कहते हैं। This fluid maintain the shape of the air, air sac. ये जो शेप है ना इसका ऐसा का ऐसा ही रखेगा, ऐसे पिचकने नहीं देगा इसको। And help keep it open so that oxygen and CO2 can pass. और इसको ओपन रखता है जैसे कि ऑक्सीजन और CO2 bronchial से होते हुए फाइनली बाहर निकल सके। ठीक है, cells of the alveoli, alveoli के सेल्स की बात करें तो इसके अंदर कुछ सेल्स पाए जाते हैं। Type 1 pneumocytes, these are the cell responsible for the exchange of oxygen and CO2। Type 2 pneumocyte, these cells perform two important function, they produce surfactant. Surfactant मतलब जो इसके गुब्बारों को फुला के रखेगा एल्वियोलाई को। The fluid inside the alveoli that helps keep the balloon shape from collapsing, collapsing, ठीक है ना, जो कि क्या है इसको फुला के रखता है, कोलैप्स होने नहीं देगा, ठीक है ना। The fluid inside the alveoli that helps keep the balloon shape from collapsing, जो दूर रखता है बैलून को कोलैप्स होने से। They can also turn into type 1 cells in order to repair damage. ये टाइप 1 में भी कन्वर्ट हो जाते हैं अगर डैमेज जो होता है उसे रिपेयर करने के लिए, ठीक है। फंक्शंस सारे आपको आगे, you inhale air into your mouth और नोज, अल्टीमेटली क्या है, गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो पूरी कहानी आ जाएगी, हवा आती है मुंह से नाक से, air travel down the trachea also called wind pipe, फिर air travels through airway called the bronchi, ठीक है। The air is direct through the smaller and smaller passage called bronchiole, फिर ब्रोंकियोल में आई, ठीक है। The air moves through the tiny duct called alveolar duct and finally enters the individual alveolus, which is a tiny balloon shaped structure. At this point, the oxygen molecule move through a single layer of lung cell in the alveolus. ठीक है, तो मतलब वही कहानी है पूरा ऊपर से लेकर आखिरी तक, उसको लिख दोगे यहाँ पर, फंक्शन ना भी पढ़ो तो भी चलेगा, खुद मन से बना दो कि हाँ वहां से हवा आती है, यहाँ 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 यहाँ, ठीक है। तो at this point the oxygen molecule move through a single layer of lungs, lung cells in the alveolus, then through a single cell layer in the capillary. दो सिंगल लेयर्स होती हैं, एक एल्वुलस की फिर ब्लड कैपिलरी की, ठीक है ना, to enter the blood stream, है ना। एक लेयर ये, एक लेयर ये, एक लेयर इसको पार किया, इसको पार किया, और यहाँ पे क्या आ गया, ब्लड में आ गया, ये ब्लड स्ट्रीम में आ गया, एंटर कर गया oxygen. CO2 is a by product of the process. CO2 हमारी बॉडी का बाय प्रोडक्ट होता है, हमारी सेल्स काम करती रहती हैं। In cells that uses oxygen to produce energy. As oxygen move out of the alveolus, जैसे जैसे ऑक्सीजन, ठीक है, एल्वियोलाई से बाहर आती है, CO2 molecule pass into it, oxygen यहाँ आता है, CO2 यहाँ आ जाता है, ठीक है। They are then breathed out of the body through the nose और माउथ। तो बेटा ओवरऑल यहाँ पे देखोगे ना फंक्शंस कहीं ना कहीं एक टाइम पे जाके लगभग सेम हो जा रहे हैं। तो फंक्शन सारे पढ़ने की जरूरत नहीं। Anatomy में भी कुछ गिने चुने छह सात आठ पॉइंट जो तुम्हें एक लाइन में निकाल करके लिख लोगे, जिससे कि उतना ही लिख के आओगे, वरना बहुत ज़्यादा पढ़ने के लिए हो जाएगा। लेकिन मेरे तो समझाना था पूरा, तो इसलिए मैंने पूरा डिटेल में देके इसको समझाया हुआ है, ठीक है ना। अपने हिसाब से तीन तीन मार्क्स क्वेश्चंस को तैयार करोगे कि मान लो एल्वोलाई की Anatomy आ गई तो क्या लिखना है उसके अंदर तीन नंबर में, तो छः सात पॉइंट लिखोगे उसमें, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं लिखना है। फंक्शंस, अब इसमें फंक्शन तो एक ही कायदे में देखा जाए, exchange of gases through diffusion, ठीक है। तो मेन फंक्शन तो कायदे में यही दो है बस, छह और सात, लेकिन ऊपर से लिख दोगे इसको क्या ऐसे ऐसा होता हुआ आ रहा है ये, तब भी चल जाएगा, ठीक है ना। और एक मार्क्स में आ गया फंक्शन तो, तो फिर लिख दो एक ही लाइन में, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बात समझ में आ गई? ओके, तो ये अपना लेक्चर खत्म होता है। थोड़ा सा बड़ा लेक्चर था, मैंने कहा था बड़ा होगा क्योंकि छह सात इसके अंदर क्या थे वो चीज़ें हमें थी वो पढ़नी थी। इसी तरह आगे जो लेक्चर आएंगे उसमें Anatomy वाले जो पार्ट हैं उसमें छह सात पॉइंट होते हैं, ऑर्गन्स होते हैं जिनकी Anatomy हमें डिस्कस करनी है, उनके फंक्शन भी डिस्कस करने होते हैं, तो थोड़े से लेंथी रहेंगे, ठीक है। तो करना क्या है पता ही है, रिवाइज करना है और पढ़ना है, चीजों को लिख के कर लोगे, ठीक है। मैं फिर कह रहा हूं लिख करके पांच पांच छह छह पॉइंट अपने अलग कर लोगे ताकि वही पॉइंट लिख के आओ। मैंने ऐसे बहुत ज्यादा चीजें लिख दी हैं तो तुम उसको अपनी सिंपल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तुमको लगता है अरे ये तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, दिमाग में सेट कर लो। फंक्शंस लगभग सेम हो जाएंगे एक पॉइंट पे आने के बाद, एक टाइम पे आने के बाद, तो सेम फंक्शन सब में लिख सकते हो। क्लियर है बातें, ठीक है ना। मेरा नंबर नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, अपना ऐप यहां से चाहो तो इसके फायदा उठा सकते हो ऐप का, और पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.